हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका AMKAY CLASSES पे। जैसा कि आप सबको पता है कि हमने अपनी पिछली वीडियो में फ्रीडम स्ट्रगल एंड मूवमेंट पर 50 MCQs कंप्लीट कर दिए हैं और उसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड हो चुकी है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल AMKAY CLASSES पर जाके वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको 50 क्वेश्चंस मिलेंगे फ्रीडम स्ट्रगल एंड मूवमेंट के लिए, और बाकी पीडीएफ्स भी वहाँ पर काफ़ी सारी है, वो भी पीडीएफ्स आप वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आज का टॉपिक जो है हमारा है वो है history of Jammu and Kashmir MCQs। आपको पता है हमने history of Jammu and Kashmir complete कर दिया है और हमारा टारगेट ही यही था कि जैसे जैसे आपके टॉपिक कंप्लीट होते जाएं आपको MCQs सभी के प्रोवाइड होते जाएं। टॉपिक की बात करें, अभी हमारा geography of Jammu and Kashmir चल रहा है, उसके लेक्चर आपको पर डे मिलते ही रहेंगे, लेकिन अब हम MCQs फॉर्म में history of Jammu and Kashmir start करेंगे। तो इसके भी हम लगभग 50 MCQs आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो आइए हम आज के फर्स्ट पार्ट यानी कि 1 से लेकर 10 तक के सारे क्वेश्चंस को देखते हैं और आइए फर्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। कोई चैनल पे न्यू है दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, who carried the first assessment of land revenue system in Jammu and Kashmir on scientific lines. आपको पता होना चाहिए कि हमने पढ़ा था कि first assessment of land revenue system आया था, ठीक है। First assessment of land revenue system लाया गया था जम्मू एंड कश्मीर में, किसके द्वारा लाया गया था ये हम पढ़ चुके हैं, और किसके राज में ये आया था, ये सर वाल्टर लॉरेंस, ठीक है, सर वाल्टर लॉरेंस के द्वारा ये first assessment of land revenue system यानी कि जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम था वो जम्मू कश्मीर में लाया गया था by sir Walter Lawrence. Okay, second question पे मूव करते हैं, who was also known as the Lalit Aditya of medieval Kashmir. ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सभी को आना चाहिए। इसका आंसर है शिहाबुद्दीन। ओके, शिहाबुद्दीन को ही कहा जाता था Lalit Aditya of medieval Kashmir. Third question, Kalhana whose father served at the court of Harsha ruler belong to which of the following dynasty. देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है, आपको कल्हाना के बारे में नहीं पूछा, उनके फादर के बारे में नहीं पूछा है, आपको पूछा गया हर्षा के बारे में, किंग हर्षा। अगर आपको पता हो किंग हर्षा, देखिए इस क्वेश्चन में बोला गया गया है कि कल्हाना जी थे, कल्हाना जी थे, कल्हाना जी के फादर हर्षा, किंग हर्षा के टाइम पर उनके अंडर काम किया करते थे। आपको पता होना चाहिए जो चंपका थे, चंपका ये कल्हाना के फादर थे और ये किंग हर्षा के अंडर काम किया करते थे, किंग हर्षा के अंडर मिनिस्टर थे ये। और किंग हर्षा किस रूलर या किंग हर्षा जो रूलर थे वह किस डायनेस्टी को बिलोंग किया करते थे, इनके फादर जब हर्षा के अंडर काम करते थे वो किस डायनेस्टी के अंडर आती थी, वो आती थी Lohara dynasty. Okay, Lohara dynasty is the right answer.
Fourth question, which of the following ruler introduced beggar system? Beggar system को फोर्स्ड लेबर भी बोलते हैं, यानी कि जब ज़बरदस्ती काम करवाया जाता है ना। फोर्स्ड लेबर सिस्टम किसके द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया गया था कश्मीर में? For transport and other purposes, transportation के लिए और काफ़ी और कई अलग पर्पसेस के लिए भी, यानी कि बैगर सिस्टम किसके द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया गया था? सबको पता होना चाहिए, बैगर सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया गया था अवंती वर्मन के द्वारा। ओके, अवंती वर्मन के द्वारा बैगर सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया गया था। और कौन सी डायनेस्टी के अंदर आते हैं अवंती वर्मन? उत्पाला डायनेस्टी। ठीक है, उत्पाला डायनेस्टी के अंडर ये आते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, question number fifth, during Maharaja Pratap Singh rule Jammu and Kashmir were connected by. Option दिए गए हैं railway, telephone, telegraph and fax. देखिए आप सबको पता होगा गुलाब सिंह जी के बाद रणबीर सिंह जी आते हैं। उस वक्त क्या होता है, पूरे जम्मू एंड कश्मीर को टेलीग्राफ लाइन से जोड़ा जाता है, ये हम पढ़ चुके हैं, टेलीग्राफ लाइन से जोड़ा जाता है। इसके बाद जब प्रताप सिंह जी आते हैं, प्रताप सिंह जी जब आते हैं वो टेलीग्राफ लाइन्स को और एक्सटेंड करते हैं और साथ ही साथ टेलीफोन से भी जम्मू एंड कश्मीर को एक दूसरे से कनेक्ट कर देते हैं। तो आंसर है option B telephone. Sixth question, British governor general Lord Hardinge visited Kashmir during the reign of. Lord Hardinge थे, आपको पता होना चाहिए लॉर्ड हैडिंग कौन है, जिन्होंने ट्रीटी ऑफ अमृतसर साइन की थी। किसके बीच में साइन हुई थी? गुलाब सिंह जी लॉर्ड हैडिंग के बीच में, ठीक है, और एक और नाम था। तो अब लॉर्ड हैडिंग जब इनके बीच में ट्रीटी साइन हुई थी, बाकी सबको आपको पता होगा कब हुई थी, कितने पैसे में हुई थी। तो इन्हीं के टाइम पर, गुलाब सिंह जी के ही टाइम पर लॉर्ड हैडिंग कश्मीर विजिट करते हैं। ओके, तो ऑप्शन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा option A Gulab Singh ji. Seventh question, who abolished beggar system या force labour in Jammu and Kashmir. हमने अभी ऊपर पढ़ा कि इंट्रोड्यूस किसके द्वारा करवाया गया था, ये अवंती वर्मन के द्वारा। और इसको एबॉलिश, इसको ख़त्म किसने किया था? इसको ख़त्म किया था दोस्तों प्रताप सिंह जी ने। Option B is the right answer. Pratap Singh ji द्वारा ये बैगर सिस्टम या फिर फोर्स्ड लेबर ख़त्म की, की गई थी।
एट्थ क्वेश्चन आपके सामने, who was the first independent ruler of Kashmir? First independent ruler of Kashmir कौन है? ऑप्शन दिए गए हैं हर्षवर्धन, ललित आदित्य, दुर्लभवर्धन या कनिष्क। सबको पता होना चाहिए इसका answer, Durlabhvardhan was the first independent ruler of Kashmir. ठीक है, दुर्लभवर्धन फर्स्ट इंडिपेंडेंट रूलर थे कश्मीर के। इसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन आपके सामने, who was the last independent ruler of Kashmir? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि last independent ruler of Kashmir कब आते हैं। Last independent ruler of Kashmir आते हैं चक डायनेस्टी में। ओके, चक डायनेस्टी में लास्ट इंडिपेंडेंट रूलर आते हैं कश्मीर के। और साथ ही साथ ये कौन से रूल के अंडर चल रहा होता है, या मुस्लिम रूल के अंडर ये पूरा पीरियड चल रहा होता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि चक डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे, वो तो थे याकूब शाह चक, लेकिन he was not the last independent ruler of Kashmir. Last independent ruler of Kashmir कौन थे? वो थे Yusuf Shah Chak. Okay, Yusuf Shah Chak was the last independent ruler of Kashmir. और फर्स्ट की हमने ऊपर बात की अभी, Durlabhvardhan was the first independent ruler of Kashmir. आज का लास्ट क्वेश्चन है, King Hari reigned over the Jammu and Kashmir between. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आपको पता है हरि सिंह कब आए थे? 1925 में आए थे वो शासन, जब उन्हें उन्होंने ग्रहण किया था 1925 में, और उसके बाद 1948 तक वो उन्होंने शासन किया है कश्मीर पे। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? Option C 1925 to 1948 is the right answer. तो ये थे दोस्तों आज के 10 questions concerning Jammu and Kashmir history. तो इसी के साथ अभी आपको पर डे हम बिल्कुल बोझ भी नहीं बनाएंगे आपका कि हर दिन 20-30 क्वेश्चंस, हर दिन 10-10 क्वेश्चंस करके हम करते रहेंगे। साथ ही साथ आपको लेक्चर्स भी हर दिन मिलते रहेंगे। एक तो इससे आपकी रिवीजन होती रहेगी, जो आप पढ़ते रहोगे उसकी उसको रिवाइज़ करते रहोगे, और साथ ही साथ आपको लेक्चर्स जैसे कि geography of Jammu and Kashmir पर मिलते ही रहेंगे। तो ऐसे ही करके हम जैसे ही हमारा जम्मू एंड कश्मीर का कंप्लीट होता है, पूरा जम्मू एंड कश्मीर का हमारा डाटा कंप्लीट हो जाता है, हम आपकी क्विज़ लेना स्टार्ट कर देंगे उसके बाद टेलीग्राम पर। तो जो भी चैनल पे न्यू है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जितनी भी पीडीएफ्स आपको हमारे चैनल पर अगर मिलती हैं, डाउनलोड करनी है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल AMKAY CLASSES पर जा सकते हैं। वहाँ पर जाकर आपको सभी पीडीएफ्स मिल जाएंगी और पीडीएफ्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें आप जिसमें हम आपके लिए टेन टू ट्वेंटी क्वेश्चंस लेकर आएंगे जम्मू एंड कश्मीर हिस्ट्री के लिए।